नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है upsc व्याख्या में। तो आज हम बात करेंगे आपके घन के बारे में, ठीक है। यानी कि घन के बारे में कितने टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं या पूछे जाते हैं, उन सभी पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि घन क्या होता है। तो आप जानते हैं जो घन होता है वो दो वर्गों से मिलकर बना होता है, जैसा कि आपको जो है इस फिगर में दिखाया गया है। यहाँ पे ये जो है आपका एक घन है जिसमें दो वर्ग होते हैं। कितने वर्ग होते हैं? दो वर्ग होते हैं। और ये दो वर्गों से मिलकर आपका घन क्या होता है, बना होता है। जिसमें बात करें तो ये जो दिख रहे हैं ये कोने पर, ये चार कोने ऊपर और चार कोने जो है आपके नीचे की तरफ दिख रहे हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं कार्नर यानी वर्टेक्स, ठीक है, जिसको कोने या शीर्ष कहा जाता है। और ये कितने हैं तो चार देखेंगे तो ऊपर हो जाएंगे और चार देखेंगे तो ये चार क्या हो जाएगा नीचे, यानी कि इनकी जो संख्या होती है वो कितनी होती है, एट होती है, ठीक। उसके बाद से बात किया जाए एज किनारा जो साइड होता है, तो चार तो ऊपर के हो गए, चार देखेंगे फिर नीचे हो गए और एक पाँच, ठीक है। उसके बाद से जो है आप एक एक ये क्या हो जाएगा छः, फिर सात, फिर आठ, फिर नौ, दस, ग्यारह और एक क्या हो जाएगा बारह, ये वाला बारह, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर जो हमारे साइड होते हैं ना वो कितने होते हैं आपके बारह होते हैं। कितने होते हैं भाई साहब, बारह होते हैं, यानी कि ट्वेल्व। उसके बाद से सरफेस की बात किया जाए तो सरफेस का मतलब होता है कि ऊपर नीचे दाएं बाएं, ठीक है, आगे और पीछे, यानी कि कुल मिलाकर कितने होते हैं सरफेस, इसमें छः होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, सतह बोलते हैं, ठीक है। इतना चीज़ें तो आपको जानकारी होगा ही और आप जानते भी होंगे। उसके बाद से बात करें तो प्रश्न के प्रकार क्या होते हैं कि जैसे कि एक ही रंग से रंगा हुआ घन पूछ ले आपसे, या एक से अधिक रंगों से रंगा हुआ घन पूछा जा सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो एक एक करके वन बाई वन क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे दिया गया है आपका जो एन है घनों की संख्या है बराबर होता है बड़े घन की भुजा बटा छोटे घन की भुजा। ये फार्मूला आप याद रखेंगे, बहुत ही काम आने वाला है। तो उसी के आधार पर एक क्वेश्चन है आपका कि आठ सेंटीमीटर एक बड़े घन को एक सेंटीमीटर एक छोटे घन में विभाजित किया जाए तो क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है कि चाकू का इस्तेमाल कितनी बार होगा, तो आपको एन निकालना पड़ेगा। कैसे, तो आठ सेंटीमीटर बड़े घन की भुजा, तो बड़े घन की भुजा एन बराबर निकाल लीजिए यहाँ पे, तो ये दिया है आठ बड़े घन की भुजा, और एक छोटे घन सेंटीमीटर घन की भुजा है, तो इसका मतलब कि ये नीचे छोटे घन की भुजा एक हो जाएगी, तो एन का मान कितना आ जाएगा आपका आठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। अब पूछता है कि चाकू का इस्तेमाल कितनी बार होगा, तो उसके लिए फार्मूला होता है थ्री एन माइनस वन, यानी कि इसमें रख दीजिए तो थ्री और एन की जगह पे कितना है आठ है, तो आठ माइनस वन यानी कि ये हो जाएगा three into seven equal to twenty one, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से दूसरा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि कुल छोटे घनों की संख्या क्या होगी। तो देखिए छोटे घनों की संख्या निकालने के लिए सीधा एन का क्यूब कर दीजिए और एन का मान कितना आया था आपका आठ, यानी आठ का आप तीन बार गुणा कर दीजिए तो ये आ जाएगा आठ मल्टीप्लाई आठ multiply eight equal to five one two, यानी कि फाइव हंड्रेड ठीक है, वन टू आ जाएगा, यानी कि ट्वेल्व आ जाएगा। उसके बाद से पूछता है कि तीन से अधिक जो है सतह रंगीन होने चाहिए, तो जब भी तीन से अधिक सतह रंगीन पूछता है तो उसका मान हमेशा जीरो आता है, आप ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके बाद पूछा जाता है कि तीन सतह रंगीन घन कितने होंगे, तो ध्यान रखिएगा ये हमेशा आठ होता है, चाहे कितने भी दिया रहे एन का मान, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे आठ ही होता है। उसके बाद से अगर पूछे एक सतह रंगीन घन, ठीक है, एक सतह रंगीन घन के लिए जो फार्मूला होता है वो सिक्स एन माइनस टू का होल स्क्वायर होता है, यानी इसके आधार पर आप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो कर दीजिए इसको हल, तो ये हो गया सिक्स एन माइनस टू, यानी कि आठ में से दो जाएगा कितना बचेगा छः, और छः का स्क्वायर छत्तीस, यानी कि छत्तीस से आप गुणा करा देंगे तो ये भी कितना आ जाएगा दो सौ सोलह। उसके बाद से पूछे आपकी कि दो सतह रंगीन घन कितने होंगे, तो देखिए इसके लिए होता है दो सतह के लिए ट्वेल्व हो जाएगा और एक सतह के लिए सिक्स होगा, लेकिन स्क्वायर होगा, इसमें स्क्वायर नहीं होगा, सीधा सीधा है कि ट्वेल्व, उसके बाद से क्या करेंगे मल्टीप्लाई, एन का मान आठ आया था, आठ में से दो जाएगा कितना होगा, तो आप कहेंगे सर आठ में से दो जाएगा वो होगा छः, यानी कि बारह में छः का गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा सेवेंटी टू आ जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कुल रंगहीन कितने होंगे, तो देखिए एन माइनस टू का क्यूब कर दीजिए, यानी कि आठ माइनस दो का जो है क्यूब कर दीजिए, तो ये कितना आ जाएगा छः, और छः का क्यूब का मतलब कितना होता है दो सौ सोलह ही होता है, तो ये आपका राइट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से आठवां प्रश्न पूछा जाता है कि कम से कम दो सतह रंगीन छोटे घन होंगे। देखिए कम से कम दो छोटे रंगीन घन होंगे, तो दो वाले तीन वाले, यानी कि दो वाला जो मान निकाले हैं तो दो वाला मान कौन सा निकाले हैं, दो सतह रंगीन घन क्या निकाले हैं बहत्तर, तो बहत्तर हो जाएगा, यानी कि ये बहत्तर अब प्लस तीन वाले निकाले हैं तो कितना आया है, तो आप देखेंगे सर तीन सतह रंगीन घन जो होते हैं आठ होते हैं, तो आठ हो जाएगा, और तीन से अधिक जीरो होता है, यानी बहत्तर और आठ कितना आ जाएगा अस्सी। तो कम से कम पूछा जाएगा तो आपको इस तरह करना है, आसानी से आ जाएगा। उसके बाद से वैसे पूछा जाता है कि ऐसे कितने छोटे घन होंगे जिनकी कम से कम एक सतह रंगीन होगी, तो एक सतह रंगीन के लिए एक वाला आप रखेंगे, एक वाला कितना आया है तो देखेंगे एक सतह रंगीन वाला दो सौ सोलह आया है, तो आप दो सौ सोलह रखिए, आप प्लस दो सतह वाले कितना आया है तो बहत्तर आया है, और तीन सतह वाले कितना आया है आठ आया है, यानी बहत्तर आठ कितना हो जाएगा अस्सी और नौ नब्बे, यानी कि दो सौ छियानवे आपका क्या होगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई तामझाम नहीं करना है। वैसे एक प्रश्न आपका फंसाने वाला थोड़ा सा दे देता है, ज़रा ध्यान देंगे इस प्रश्न को, ठीक है। प्रश्न है कि एक बड़े घन को इतना सेंटीमीटर छोटे घनों में विभाजित करने पर कुल प्राप्त छोटे घनों की संख्या तेरह सौ इकतीस है, तो बड़े घन की भुजा क्या होगी। तो इसको क्या करना है आपको, तो देखिए ये दिया है कि कुल प्राप्त घन, तो कुल घन यह ध्यान रखिएगा, कुल घन जो है इसका मतलब कि आपका किसका मान दिया हुआ है, कुल घन का मतलब होता है कि आपका मान एन का मान दे दिया है, और कितना दिया है तेरह सौ इकतीस, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
एन cube है, सॉरी क्या है, एन का cube है। तो यानी कि एन बराबर आपको निकालना है यहाँ से, तो एन बराबर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका घनमूल निकालेंगे तो ग्यारह आएगा, यानी ग्यारह का तीन बार गुणा करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। और जब एन का मान आ गया तो आप कोई भी चीज़ निकाल सकते हैं। आपसे पूछा है बड़े घन की भुजा, तो एन बराबर होता है बड़े घन की भुजा बटा छोटे घन की भुजा हो, होता है ना। और एन का मान आया है ग्यारह, बड़े घन की भुजा नहीं पता है, एक्स मान लीजिए इसको, ठीक है, क्या मान ले, एक्स मान ले। आप बट्टे में छोटे घन की भुजा देखिए कितना है, दो सेंटीमीटर है, तो ये जो है इतना सेंटीमीटर है, तो ये आपका दो आ जाएगा। तो एक्स बराबर निकालेंगे तो ये दो कर क्या करेगा गुणा, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा बाईस, और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप आसानी से निकाल सकते हैं, इसमें कोई भी कहीं पे दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। तो मुझे आशा है कि चीज़ें आपको समझ में आई होगी और ये पूरा चैप्टर भी आपका क्लियर हो गया। तो अगर समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कहाँ समझ में आपको नहीं आया है, ठीक है। और आप क्वेश्चन सब सभी सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।